सिंगापूर एक ऐसा देश जहां मुस्लिमों की आबादी लगबग 15% है इसी देश में एक इसलामिक उनिवर्सिटी सापित करने की योशना बन रही है आदाब आप देख रहे हैं आवाज़ू वोईस और मैं हूँ आपके साथ अमीनमाचत सिंगापूर के बहुजातिय और बहुदार्मिक परिवेश में रहने के लिए मुसलिमों को धार्मिक मारदर्शन देने के अपने प्रयासों के तहट सरकार अरब जगत की जाने माने इसलाम उनिवर्सिटियों के साथ मिलकर इसलामी अध्यन महाविद्याले शुरू करने की यूजन बना रही है दुनिया में सबसे जादा जीडीपी वाले इस देश में लगबग 31 प्रतीशत बहुत और लगबग 15 परसंट मुसलिम आबादी है तीसरे सबसे बड़े धार्मिक समों के लिए मुसल्मान और उनमें से लगबग 80 जातियं मल्य है और जबके 13 भारतियं मूलके है स्ट्रेट टाइम्स की न्यूस के मताबिक स्लामिक कॉलेज ने सिफ धार्मिक नेताओं को बलके उन लोगों को भी तयार करने जा रहा है जो सोशल सेक्टर में युगदान देना चाते है उन्हें स्लामिक स्टेडीज और सोशल साइंसेज में चार वर्षिय फुल टाइम अंडर्ग्राजवेट कोर्स ओफर किया जाएगा सिंगपूर कॉलेज अफ स्लामिक स्टेडीज सिंगपूर उनिवर्सटी ऑफ सोशल साइंसेज और भी कई इंस्टिटूशन के साथ मिलकर काम करेगा इन संस्थानों और मिस्टर में अल अजहर जैसे और भी निवर्सटी के नेता मुस्लिम अलसंख्यकों को प्रभावित करने वाले मुद्दों पर अपने विचारों को युगदान देने के लिए SCIS Advisory Panel में शामिल होंगे यह अनॉंस्मेंट हाल ही में प्रधानमंत्री निलॉरंस वूंग ने M3 के एक मज़ पर की PM वंग ने कहा के वो चाहते हैं कि उनके पास मुस्लिम समुदाय के लिए धार्मिक मारदर्शन देने के लिए ज्यान और कौशल हो लेकिन साथ ही सिंगापूर जैसे मल्टी कल्श्रल समाज में रहने के लिए धर्म की समझ भी हो और आधुन एक दुनिया की मुद्दों पर आत्म विश्वास से प्रतिक्रिया करने में मुसल्मानों का मारदर्शन करें आगे उन्होंने कहा कि ये सिंगापूर में उनके लिए एहम है और उनका मानना है कि इससे मल्य मुसलिम और भी समुदाय की बीच विश्वास को और मजबूत करने में मदद मिलेगी और वो एक जुट लोगों के रूप में चुनोदियों का सामना करने में कामियाब होंगे इसके अलावा कमपॉंग लेक्स में एक और एतिहाजिक जगा है 200 साल पुरानी मस्जद सुल्तान जिसका रेस्टोरेशन काम भी किया जाएगा उन्होंने कहा कि M3 की प्रयास सिंगपूर की नेशन बिल्डिंग की नए चरन के लिए यूजनाव को दर्शाते हैं